AVINASH INSTITUTE OF EDUCATION में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Avinash Mishra. आज के इस वीडियो में हम लोग संदेह अलंकार के बारे में गहराई से अध्ययन करेंगे। अभी तक मैंने बहुत सारे टॉपिक के ऊपर वीडियो बना दिया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप प्लेलिस्ट में जाके अलंकार का सभी वीडियो एक साथ देख सकते हैं। तो आइए लेक्चर शुरू करते हैं और समझते हैं। सबसे पहले हम इसकी परिभाषा देखेंगे। जहां पर किसी व्यक्ति या वस्तु को देखकर संशय बना रहे वहां संदेह अलंकार होता है। संशय का अर्थ होता है संदेह, यानी कि जहां पर किसी व्यक्ति या वस्तु को देखकर कुछ समझ में ना आए, एक संदेह बना रहे, तो वहां पे क्या होता है, वहां पे संदेह अलंकार होता है। संदेह का अर्थ होता है संशय बना रहे। समझ में आ गया? आप उदाहरण देखो, अच्छे से समझ जाओगे। तो पहला उदाहरण है, यह काया है या शेष उसी की छाया, क्षण भर उसकी कुछ समझ नहीं आया। तो यहाँ पे एक काया है, काया मान लेते हैं किसी एक लड़की का या स्त्री का नाम है। तो जो उसे देख रहा है वो समझ नहीं पा रहा है कि वह काया है या उसी की छाया या उसके जैसा कोई दूसरा है। देखने वाला काया को देखकर समझ में नहीं पा रहा है कि वो काया है कि या उसी की छाया है या उसके जैसा कोई और है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक संशय बना हुआ है, एक संदेह बना हुआ है। तो जहां पे संशय की स्थिति होती है वहां पे क्या होता है, संदेह अलंकार होता है। समझ में आ गया? दूसरा देखो, सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी। यहाँ पे देखो एक संशय बना हुआ है, सारी मतलब साड़ी, साड़ी के बीच नारी है कि नारी के बीच में साड़ी है। संशय, एक संदेह बन रहा है कि साड़ी के बीच में नारी है कि नारी के बीच में साड़ी है, एक संशय है, एक संदेह बना हुआ है। तो यहाँ पे क्या रहेगा, संदेह अलंकार रहेगा। फिर आगे इसको देखो, सारी ही नारी है कि नारी ही की साड़ी है, यानी कि जो साड़ी है वो नारी है कि नारी जो है उसी की साड़ी है। तो यहाँ पे पूरी तरह से संदेह बना हुआ है, संशय बना हुआ है। तो जहां पे संदेह होता है, संशय होता है, वहां पे कौन सा अलंकार होता है, संदेह अलंकार होता है। तीसरा उदाहरण देखो, वह पूर्ण चंद्र उगा है या किसी का है मुखड़ा। यहाँ पे देखो एक संशय की स्थिति पैदा हो रही है। अब सामने वाले को समझ में नहीं आ रहा है कि वह पूर्ण चंद्र उगा है, वह देख रहा है उसको समझ में नहीं आ रहा है कि पूर्ण यानी कि पूरा चंद्रमा उगा है या किसी का चेहरा है। मुखड़ा मतलब चेहरा, उस सामने जो देख रहा है वो समझ नहीं पा रहा है कि किसी का मुखड़ा है या चंद्रमा उगा है। तो जहां पे संदेह बना रहता है वहां पे क्या होता है, वहां पे संदेह अलंकार होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।